Hello everyone, welcome to the new video from SkillBuzz. आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे दैट किस तरीके से आप इस टाइप के 3D एलिमेंट्स को यूज करके अपने लिए प्रेजेंटेशंस वगैरह जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। जहां पर आप ये देख सकते हैं, ये जो पूरा का पूरा मॉडल है ये एक थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है एंड इसकी हेल्प से बाय यूजिंग मॉर्फ ट्रांजिशन काफी ज्यादा कूल इफेक्ट जो है वो हम लोग अपने स्लाइड्स में प्रेजेंट कर सकते हैं एंड आपके स्लाइड्स जो हैं, आपके जो प्रेजेंटेशंस हैं वो काफी ज्यादा एक नेक्स्ट लेवल पर, नेक्स्ट लेवल पर चले जाएंगे अगर आप इस तरीके से थ्री डी एलिमेंट्स को अपने पीपीटीज में यूज करते हैं इन दैट केस। ठीक है, आप यहां पर देख पा रहे होंगे दैट यहां पर ये प्रेजेंटेशन जो है वो एडिबल कटलरी का है, तो यहां पर कटलरी का एक बेसिकली थ्री डायमेंशनल मॉडल को यूज किया गया है। ठीक है, तो चलिए हम लोग एक बार एक बेसिक्स देख लेते हैं किस तरीके से आप इस टाइप के कूल एनिमेटेड थ्री डी ऑब्जेक्ट्स को जो है वो क्रिएट कर सकते हो। तो मैं आपको, मैं सबसे पहले एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन ले लेता हूं। ठीक है, ओके। अब यहां पर सबसे पहले मैं आपको एक दो चीजें बताना चाहूंगा दैट ये जो पर्टिकुलर हम लोग इफेक्ट्स यूज करने वाले हैं इसके लिए जरूरी है दैट आपका जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है वो 2017 वर्जन या उससे ऊपर का हो, बिकॉज आपके प्रेजेंटेशन में मॉर्फ एनिमेशन प्रेजेंट होना चाहिए। जैसे यहां पर आप टॉप पे जो आप मेन्यू देख पा रहे हो, यहां पर आप अगर ट्रांजिशंस में जाओगे तो आप ट्रांजिशंस में देखो ध्यान से, तो मेरे पास यहां पर मॉर्फ का ऑप्शन जो है वो प्रेजेंट है। आपके पास भी जो मॉर्फ का ऑप्शन है वो प्रेजेंट होना चाहिए। अगर आपके पास मॉर्फ एनिमेशन ट्रांजिशन प्रेजेंट नहीं है, in that case you need to update your Microsoft Office first and then come back to the video. आपको तब जाकर के चीजें जो है वो बेटर तरीके से समझ में आएंगी। इसके बाद हम लोगों को इंसर्ट में जाकर के एक चीज जो हम लोग बहुत ही ज्यादा लाइक अंडररेटेड है या फिर हम लोगों में से बहुत से लोगों को नहीं पता होता है, वो ये दैट जब भी आप इंसर्ट में जाते हो, जनरली हम लोग PowerPoint में पिक्चर्स वगैरह, फोटोज वगैरह जो है वो ऐड करते हैं, बट यहां पर आप देखो ध्यान से थ्री डी मॉडल करके एक ऑप्शन आपको दिखाई दे जाएगा एंड इस थ्री डी मॉडल में दो ऑप्शन होते हैं, this device and stock three D models. अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है मैं आपको समझा देता हूं। अगर आप दिस डिवाइस सेलेक्ट करते हो तो इसका मतलब है अगर आपने ऑनलाइन इंटरनेट से या फिर खुद अगर आप कोई थ्री डी सॉफ्टवेयर यूज करते हो जैसे कि ब्लेंडर या फिर थ्री डी एस मैक्स, माया वगैरह, तो वैसे केस में अगर आपका खुद का कोई थ्री डी मॉडल है तो वो आप क्रिएट करके यहां पर इंपोर्ट कर सकते हो। या फिर आपके पास गूगल पे या फिर ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट्स अवेलेबल है जहां पर आप थ्री डी मॉडल्स को डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहां पर कुछ वेबसाइट्स आपको दिखा देता हूं। सबसे पहला स्केच फैब है, यहां पर पेड आपको थ्री डी मॉडल्स भी मिल जाएंगे, फ्री, फ्री भी मिल जाएंगे, तो आप अपने नीड के अकॉर्डिंग यहां पर थ्री डी मॉडल्स को चेक कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट आपके पास फ्री थ्री डी डॉट कॉम है, यहां पर भी आपको काफी सारे मॉडल जो है वो फ्री में मिल जाएंगे जो आप यूज कर सकते हो। या फिर मेरा फेवरेट टर्बो स्क्विड है, यहां पर काफी सारे मॉडल्स आपको फ्री में मिल जाते हैं। आप यहां पर देख ही पा रहे हो एनिमल्स वगैरह के काफी ऑप्शंस प्रेजेंट हैं, जो भी आप चाहो अपने नीड के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हो। ठीक है, यहां पर फिल्टर है, आप प्राइस में जाकर के फ्री पे क्लिक कर दोगे तो आपको केवल और केवल फ्री वाले मॉडल्स ही जो है वो दिखाई देने लग जाएंगे। एंड आप इस तरीके से इन सभी में से जो भी आपको पसंद है उसको आप डाउनलोड करके डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो, या तो फिर इंपोर्ट कर सकते हो PowerPoint अपने PowerPoint प्रेजेंटेशन में। इसके बाद आप नेक्स्ट चीज आपको ये चीज समझनी है दैट किस तरीके से आपको थ्री मॉडल्स को ऐड करके उसको मॉर्फ एनिमेशन देना है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी सबसे पहले मैं एक पिक्चर ऐड कर देता हूं यहाँ पर। लेट्स से मैं ऑनलाइन पिक्चर्स में जाता हूं, ठीक है, एंड ऑनलाइन पिक्चर्स में हम लोग फॉरेस्ट का एक पिक्चर ले लेते हैं। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैं ऐसा कोई सा भी एक नॉर्मल सा पिक्चर ले लेता हूं, दिस वन, एंड मैं इसको इंसर्ट कर देता हूं। अब ये पर्टिकुलर जो मेरा पिक्चर है मैं इसको एज अ बैकग्राउंड यूज करूंगा, ठीक है। मैं इसको लॉक वगैरह नहीं करने वाला हूं बिकॉज मैं बस आपको एक बेसिक आइडिया देना चाहता हूं दैट ये चीजें किस तरीके से वर्क करती है। उसके बाद चीजें जो है वो आपके क्रिएटिविटी पे डिपेंड करती है दैट कितना ज्यादा क्रिएटिव आप इस चीज को कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इस पर्टिकुलर इमेज को मैं ब्लर कर दूंगा। आप यहां पर जाओगे अगर आर्टिस्टिक इफेक्ट्स में तो यहां पर आपको ब्लर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप सिंपली इसको ब्लर कर दो, ज्यादा बेटर लगेंगी चीजें। ओके, अब इसके बाद जो नेक्स्ट चीज हम लोगों को करनी है वो ये दैट हम लोगों को अब यहाँ पर थ्री मॉडल अपना एक इंसर्ट करना है। तो मैं इंसर्ट पे जाता हूं एंड थ्री मॉडल्स एंड मैं स्टॉक थ्री मॉडल्स ले लेता हूं बिकॉज जो ऑनलाइन से डाउनलोड का प्रोसेस है वो मैं आपको किसी और वीडियो में दिखा दूंगा। हम लोग लेट्स से कोई सा भी एक थ्री मॉडल ले लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं काम करता हूं, मैं स्पेस का एस्ट्रोनॉट का एक पिक्चर ले लेता हूं, ठीक है। तो ऐसे केस में हम लोगों को जो ये बैकग्राउंड पिक्चर है वो फॉरेस्ट से हटा करके स्पेस का करना होगा, जो कि मैं अभी एक मिनट में कर देता हूं। ओके, यहाँ पर हमारा जो एस्ट्रोनॉट का पिक्चर है वो आ चुका है, बट ये हमारे बैकग्राउंड के साथ मैच नहीं कर रहा है। तो मैं यहाँ पर insert picture, online pictures and मैं यहाँ पर स्पेस डाल देता हूँ, ठीक है। एंड मैं एक रैंडम सा कोई सा इमेज जो है वो यहाँ पर इंसर्ट कर देता हूँ। अब ये जो इमेज है वो काफी ज्यादा बेटर लगेगा इसके साथ। ओके, एंड अब इस पिक्चर को अगेन मैं ब्लर कर देता हूं, ठीक है। अब आपके पास जो ये थ्री मॉडल है, आप यहाँ पर एक थ्री डायमेंशनल एरो देख पा रहे हो। आप इसको अगर रोटेट करोगे तो आप यहाँ पर देख पाओगे दैट ये जो पर्टिकुलर मॉडल है ये एकदम थ्री डायमेंशनल मॉडल है एंड आपको इसको किसी भी तरीके से यूज कर सकते हो। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट आपके पास ऊपर में थ्री मॉडल का एक ऑप्शन आ गया है, जहां पर अगर आप क्लिक करते हो तो इस मॉडल के क्या-क्या बेसिकली किस तरीके से ये मॉडल को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, वहां पर ये चीजें आपको यहाँ पर टॉप में देखे, देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो दैट ये राइट साइड में देखता हुआ पोर्शन है, ये टॉप से टॉप व्यू है। बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट जो व्यूज है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो फ्रंट व्यू हम लोग अभी के लिए रख लेते हैं एंड इस मॉडल को हम लोग यहाँ कहीं पर करके, ठीक है, एंड इसको हम लोग कहीं सेंटर पोर्शन पे डाल देते हैं, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर इंसर्ट में जाकर के टेक्स्ट वगैरह जो है वो अपने नीड के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो, text box and for example मैं यहाँ पर स्पेस ऐड कर देता हूँ एंड इसका कलर वगैरह जो है आपने अपने नीड के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो।
ओके एंड इसको भी पर्टिकुलरली मैं यहाँ पर सेंटर में कर देता हूँ। ठीक है, इसके अलावा आप आपके नीड के अकॉर्डिंग आप जो भी चाहो वो टेक्स्ट जो है वो ऐड कर सकते हो। इस पर्टिकुलर स्लाइड को मैं कंट्रोल डी कर दूँगा सो that ये डुप्लीकेट हो जाए। अब इस पर्टिकुलर मॉडल को जो है वो मैं किसी दूसरे पर्सपेक्टिव से ऐड कर देता हूँ, किसी दूसरे लाइक व्यू में ऐड कर देता हूँ। तो ये आप देख पा रहे हो दैट ये हमारा पर्टिकुलरली लेफ्ट अलाइनमेंट का व्यू है, तो इसको मैं यहाँ पर कहीं पर लेकर के आ जाता हूँ। एंड अब जो हमारा ये टेक्स्ट बॉक्स है इसमें मैं फॉर एग्जाम्पल कुछ और भी चीज़ें जो है वो ऐड कर देता हूँ, ठीक है। Let's say A B C something anything जो भी आप नीड अपने नीड के अकॉर्डिंग ऐड करना चाहो। एंड इसके अलावा लेट से मैं एक और छोटा सा टेक्स्ट बॉक्स लगा देता हूँ यहाँ पर, ओके। एंड यहाँ पर आप अपने नीड के अकॉर्डिंग जो भी आपको टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है वो आप ऐड करोगे। मैं ये टेक्स्ट वगैरह आपको अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। अलाइनमेंट वगैरह आप अपने नीड के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हो। अब इसमें आपको सबसे ज्यादा ध्यान रखने वाली ये चीज है दैट यहाँ से यहाँ तक आने के लिए आपको इसमें मॉर्फ एनिमेशन डालना पड़ेगा। वो आप कैसे कर सकते हो, सबसे पहले आप ट्रांजिशंस में जाओगे एंड मॉर्फ पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर पर्टिकुलरली जो मॉर्फ का ट्रांजिशन है वो एक फेड इफेक्ट के साथ आएगा। बट जैसे ही आप इस सेकंड वाले में मॉर्फ का एनिमेशन डालते हो तो बेसिकली किस तरीके से चीजें जाएँगी, जो आपका थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट था ना वो एक तरीके से रोटेट होता हुआ आपको दिखाई देगा, ठीक है। आपको मैं जूम करके लाइक इसको प्रेजेंटे-, प्रेजेंटेशन मोड में ऑन करके दिखाता हूं। ये हमारा फर्स्ट स्लाइड है, ठीक है, एंड ये हमारा सेकंड स्लाइड है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कितना ज्यादा ब्यूटीफुल वे में जो ये चीजें हैं वो लाइक निकल करके आ रही हैं, ओके। तो इसी तरीके से आप और भी चीजें जो है वो अपने नीड के अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं एक और कंट्रोल डी बटन प्रेस करता हूँ एंड इस पर्टिकुलर चीज को जो है मैं लेफ्ट साइड राइट साइड जो है वो शिफ्ट कर देता हूँ, मतलब इनका अलाइनमेंट जो है वो एकदम रिवर्स कर देता हूँ, ठीक है। मैं इसको इधर कर देता हूँ and three three D model जो है उसको मैं अब लेफ्ट साइड में व्यू करवा देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से कुछ। तो आप यहाँ पर देख पाओगे दैट अब ये जो पर्टिकुलर चीज है वो इस यहाँ पर भी मैं मॉर्फ ट्रांजिशन दूंगा सबसे पहले तो, ठीक है। तो इस तरीके से जो ये ट्रांजिशन है वो वर्कआउट करेगा, ओके। तो इसी तरीके से आप अपने नीड के अकॉर्डिंग जो भी चीजें आप इस, इसमें एक्स्ट्रा ऐड करना चाहो वो आप यहाँ पर जो है वो ऐड कर सकते हो, ठीक है। काफी ज्यादा ब्यूटीफुल इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। I hope आपको ये सब चीज जो है वो एग्जैक्टली समझ में आई होंगी that how these things work. And for example आप इसमें और भी अपने अपने लाइक क्रिएटिविटी डाल सकते हो। लाइक ये जो इफेक्ट है काफ़ी बेटर लगता है जहाँ पर आप किसी भी थ्री थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट का केवल और केवल हाफ पोर्शन जो है वो शो करते हो एंड बाकी सब चीज़ें जो है वो टेक्स्ट से कवर्ड रहती हैं, तो वैसे केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा बेटर लगती हैं चीज़ें। एंड यहाँ पर भी फॉर एग्जांपल हम लोग मॉर्फ ट्रांजिशन डाल देते हैं तो आप यहाँ पर देखोगे इस तरीके से चीज़ें जो है वो निकल करके आएंगी, ठीक है। मैं इसको जो है वो प्रेजेंटेशन मोड पे डाल करके एक बार फाइनल टाइम जो है वो रन करके आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से आप जो है वो काफ़ी ज़्यादा beautiful animated three dimensional PowerPoint जो है वो अपने नीड के अकॉर्डिंग क्रिएट कर पाओगे। तो आई होप आपको ये पूरा का पूरा वीडियो समझ में आया होगा। एंड इसके आगे आप अपनी क्रिएटिविटी को यूज करके इंटरनेट पर थाउजेंड से भी ज्यादा आपको एनिमेशंस के आइडियाज मिल जाएँगे। आप बस गूगल करते हो मॉर्फ ट्रांजिशन आइडियाज तो आपको काफी सारे एनिमेशन के आइडियाज मिल जाएँगे, कुछ बने बनाए टेम्पलेट्स मिल जाएँगे जिसको कि डाउनलोड करके अब आप मॉर्फ ट्रांजिशन वगैरह समझ ही गए हो तो अपने नीड के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत कस्टमाइज भी कर सकते हो। काफी ब्यूटीफुल वे में आप चीजों को यहाँ से आगे लेकर के जा सकते हो। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till the next video, bye bye and take care.